हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Jacpur पे। आज के इस वीडियोस में हम लोग Class 9 का हिंदी का पहला टॉपिक आप लोगों को लेकर के आए हैं, जो कि आपके सिलेबस टर्म 2 में शामिल है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज के इस वीडियोस में हम लोग कुछ यानी कि थोड़ा सा ऑब्जेक्टिव को देखेंगे और उसके बाद सब्जेक्टिव को देखेंगे, क्योंकि थोड़ा सा ऑब्जेक्टिव आपके लिए इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हो सकता है आपका इन्हीं सवालों को खाली जगह यानी कि फिल इन द ब्लैंक्स में शामिल कर लिया जाए, या नहीं तो ट्रू एंड फॉल्स यानी सही गलत में शामिल कर लिया जाए। इसलिए जो इंपॉर्टेंट्स, अ, ऑब्जेक्टिव होते हैं उन्हें एक बार ज़रूर देख लेंगे, ठीक है। इसके बाद फिर हम लोग सभी इंपॉर्टेंट्स, अ, जो है सब्जेक्टिव सवालों को देखेंगे। समय बहुत कम है तो ऐसे सवाल जिनके आने की संभावनाएं कम हैं उन सवालों को हम लोग इग्नोर करेंगे, ठीक है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम देखते हैं पहला सवाल क्या है। पहले सवाल में आपसे कह रहा है कि इस जड़ पदार्थ माकन ने अपना क्या अपराध किया है, यह पंक्ति किस पाठ का है। तो ये जो है नाना साहब की पुत्री देवी मैना को भस्म कर दिया गया, ये वाला पाठ का है, ठीक है। काफ़ी लंबा नाम है, आप लोग थोड़ा खाली इसको पढ़ लीजिए, आप लोगों को याद आ जाएगा। अगला सवाल है हमारा, नाना साहब कहाँ का राजमहल लूट लिया गया? तो नाना साहब के बिठूर का जो राजमहल को लूट लिया गया था। इसके बाद जो हमारा सवाल है वह है किस ईस्वी ने विद्रोह, किस ईस्वी के विद्रोही नेता धुंधु पंत नाना साहब का वर्णन चपला देवी लिखित पाठ में हुआ है? तो अठारह सौ सत्तावन का। अगला सवाल है हमारा, नाना साहब की पुत्री का क्या नाम था? तो देवी मैना, ठीक है, याद रखेंगे। इसके बाद हमारा अगला सवाल है, नाना साहब की पुत्री देवी मैना को क्या कर दिया गया था? तो भस्म कर दिया गया था, याद रखना है। देवी मैना किसकी पुत्री थी? तो धुंधुपंत नाना साहब की पुत्री थी। नेक्स्ट है हमारा, सर टॉम्स है किसके महल को तोड़ना चाहते थे? तो मैना के महल को तोड़ना चाहते थे। नेक्स्ट है हमारा, किस ब्रिटिश देवी मैना पर दया भाव दिखाई? तो सर टॉम्स हे पर, ठीक है। इसके बाद हमारा जो अगला महत्वपूर्ण सवाल होगा उन्हें हम लोग देखेंगे। इसके बाद हमारा इम्पोर्टेंट सवाल है कि बालिका मैना ने सेनापति हे को कौन-कौन तर्क देकर महिल महल की रक्षा करने के लिए प्रेरित किया, ठीक है। इसके आंसर में आपको लिखना है, बालिका मैना ने सेनापति हे को निम्नांकित तर्क देकर महल की रक्षा करने के लिए प्रेरित किया था। तो कौन-कौन से तर्क थे, चलिए इसको देख लेते हैं। सबसे पहला तर्क इसमें दिया कि इस जड़ पदार्थ महल ने आपका कोई अपराध नहीं किया है, अतः इसका विध्वंस नहीं होना चाहिए। उन्होंने आपके विरुद्ध शस्त्र उठाए हैं, मैं भी उन, उन्हें दोषी मानती हूँ, आप उन्हें सजा दीजिए। यह स्थान मुझे बहुत प्रिय है, यही बात कही थी। इसके बाद कहा था, मैं आपकी पुत्री मेरी सहेली, यानी मैं आपकी पुत्री मेरी मैरी की, मेरी नहीं होगा, मेरी नाम है वहाँ पे, ठीक है, मैरी नाम होगा, की सहेली हूँ, वह यहाँ आया करती थी और तब आप भी आए यहाँ आते थे, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो जाएगा।
इसके बाद हमारा अगला सवाल है कि मैना जड़ पदार्थ मकान को बचाना चाहती थी और अंग्रेज उसे क्यों नष्ट करना चाहते थे, ये भी इम्पोर्टेंट है। मैना वहाँ रहती थी, वह मकान मैना को बहुत प्रिय था, अतः वह उसे बचाना चाहती थी। अंग्रेज उसे नष्ट कर देने पर तुले हुए थे क्योंकि वह नाना साहब का निवास स्थान था और अंग्रेज नाना साहब पर बहुत क्रोधित थे। अंग्रेज हर उस चीज़ को नष्ट कर देना चाहते थे जिसका संबंध नाना साहब के साथ था। ठीक है, तो ये इसका आंसर है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या नहीं तो इसे नोट कर सकते हैं। इसके बाद हमारा इंपॉर्टेंट सवाल है कि सर टॉमस हे के मैना पर दया भाव दिखाने का क्या कारण था। इस देखिए इसके आंसर में आप लोगों को लिखना है कि पहले तो सर टॉमस हे नाना साहब के महल को तोड़ना चाहते थे, पर बाद में वे नाना साहब की पुत्री मैना पर दया भाव दिखाने लगे। इसके लिए उन्होंने प्रयास भी किया। इसका कारण यही था कि मैना की उनकी मृत पुत्री मैरी की सहेली थी, यानी कि उसका जो मरी हुई बेटी थी उसकी सहेली थी। उसका मैना के साथ प्रेम संबंध था। मैरी उस मकान में आती जाती रहती थी, खुद हे भी वहाँ बराबर आते थे। मैना को अपनी पुत्री के समान प्यार करते थे। मैना के पास अभी तक मैरी के हाथ से लिखी चिट्ठी सुरक्षित थी। इन सब बातों से जनरल हे भावुक हो उठे होंगे और उन्होंने मैना पर दया भाव दिखाने का निश्चय किया होगा। तो ये इसका आंसर हो गया है। आप लोग इसके चार बार पांच बार पढ़ लें और उसके बाद लिखने का प्रैक्टिस करें, आपको याद हो जाएगा। इसके बाद हमारा इंपॉर्टेंट सवाल है कि बालिका मैना के चरित्र की कौन-कौन सी विशेषताएं हैं, इसका वर्णन करना है। सबसे पहले तो जो बालिका मैना थी वो बिल्कुल साहसी थी। बालिका मैना साहसी है और वो अंग्रेज जनरल से तनिक भी भयभीत नहीं होती है। वो तर्कशील है, यानी तर्क देने में माहिर है। बालिका मैना तर्क करना खूब जानती है और वो जनरल हे के सम्मुख खूब तर्क करती है और उसे प्रभावित भी कर लेती है। नेक्स्ट था भावुक। बालिका मैना भावुक है, वह अपने निवास स्थान के प्रति विशेष लगाव रखती है और उसे हर कीमत पर बचाना चाहती है। अगला है हमारा अगला है हमारा आत्म बलिदानी। मैना कानपुर के किले में अपना अमर बलिदान देती है। इसके बाद हमारा अगला सवाल है कि सेनापति हे ने मैना तथा राजमहल को बचाने के लिए क्या-क्या प्रयास किया। तो सेनापति हे ने मैना तथा उसके राजमहल को बचाने के लिए निम्नांकित प्रयास किए। उन्होंने जनरल ऑटरम से विनती की कि मैना तथा बिठूर के राजमहल को बचा लिया जाए तथा उन्होंने जनरल लॉर्डिंग can Lord Canning को इस विषय में तार संदेश भी भिजवाया। मैना की अंतिम इच्छा क्या थी जिसे अंग्रेज जनरल पूरा ना कर सके? तो मैना की अंतिम इच्छा यह थी कि वो अपने टूटे हुए राजमहल पर बैठकर थोड़ी देर के लिए रो लेना चाहती थी, जिससे उसका दिल हल्का हो जाए, परंतु पत्थर दिल ऑट्रम ने उसकी इस इच्छा, छोटी सी इच्छा को भी पूरा नहीं किया और उसने मैना को तुरंत हथकड़ी डालकर गिरफ्तार कर लिया। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं कि आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे यदि पहली बार आए तो, तो सब्सक्राइब करके घंटी के बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर जाता रहे। तो जल्द ही मिलेंगे अपने अगले वीडियो में। Thank you.